तो स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल पर और मैं आपके लिए लेकर आ गया हूँ आज भौतिक विज्ञान नहीं है, आज रसायन विज्ञान है। रसायन विज्ञान के ही बीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो मैं जैसे जैसे क्वेश्चंस को कराऊंगा वैसे वैसे आप सभी लोग क्वेश्चंस को करेंगे। जैसे कि मैं पहला क्वेश्चन कराऊंगा, ऑप्शन टिक कर लेंगे पहले का, दूसरा क्वेश्चन कराऊंगा दूसरे का ऑप्शन टिक कर लेंगे, तीसरा क्वेश्चन कराऊंगा तीसरे का ऑप्शन टिक कर लेंगे। ऐसे ऐसे करके आप लोग बीस ही क्वेश्चंस का आंसर टिक कर लेंगे और जब वीडियो खत्म होगी तो कमेंट में ज़रूर बताएंगे कि आप लोगों ने इन बीस क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस का आंसर अपने आप को सही किया था, ठीक है। चलिए, तो एक बात और कि ये सभी क्वेश्चंस उन सभी लोगों के लिए हैं जो पॉलिटेक्निक एग्जाम की तैयारी करते हैं, चाहे वो यूपी पॉलिटेक्निक हो, चाहे बिहार हो, चाहे झारखंड हो, मतलब कोई भी पॉलिटेक्निक एग्जाम की एग्ज़ाम हो, उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। क्योंकि जो पॉलिटेक्निक एग्जाम के क्वेश्चन होते हैं वो लगभग लगभग नाइन्टी से नाइन्टी फाइव परसेंट तक सेम होते हैं, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, मीथेन को जलाने पर क्या होता है? कार्बन मोनोऑक्साइड निकलती है, कार्बन रेस कार्बन राख शेष रह जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड और पानी निकलता है, या फिर कार्बोनेट बनता है। तो मीथेन को जलाने पर हमारा कार्बन डाइऑक्साइड और पानी निकलता है, यानी कि जब कभी हम लोग सी एच फोर को जलाएंगे तो उसमें से C O two plus H two O जो है वो बाहर निकलता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसमें से सी है, याद रखेंगे आप लोग। सेकंड नंबर क्वेश्चन है कि खदानों में अधिकांश विस्फोट होते हैं हवा के साथ मीथेन के मिश्रण से, ऑक्सीजन के साथ नाइट्रोजन के मिश्रण से, एसिटिलीन के साथ ऑक्सीजन के मिश्रण से, या फिर ईथेन के साथ कार्बन डाइऑक्साइड के मिश्रण से। तो खदानों में कभी भी विस्फोट होता है तो वहाँ पर जब मीथेन को हवा के साथ यानी कि ऑक्सीजन के साथ जब मिश्रण होता है तो वहाँ पर विस्फोट हो जाता है, ठीक है। उसके बाद से कार्बन डाइऑक्साइड के अलावा ग्रीन हाउस गैस कौन सी है? तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, chloro chlorine, fluorine, carbon dioxide, chlorofluorocarbide, carbofluorocarbide या फिर क्लोरोफ्लोरो कार्बन। तो देखिए यहाँ पर अगर आप लोग को आंसर पता भी रहेगा ना तो भी आप लोग यहाँ पर कंफ्यूज जाएंगे कि इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है। तो ऑप्शन जो है याद रखना है आपको सी एफ सी यानी कि क्लोरोफ्लोरो कार्बन गैस होती है ग्रीन हाउस के अलावा। और भी होती हैं गैसें, जैसे मीथेन भी होती है, ठीक है, नाइट्रस ऑक्साइड भी होती है, ये सब याद रखना है आप लोगों को। सी एफ सी का पूरा नाम क्या है? Chlorine, fluorine, carbon dioxide, chlorofluorocarbide, carbofluorocarbide या फिर क्लोरोफ्लोरो कार्बन। तो सी एफ सी का पूरा नाम जस्ट अभी मैंने ऊपर बताया, कार्बन क्लोरोफ्लोरो कार्बन होता है सी एफ सी का पूरा नाम। अगला क्वेश्चन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन को निम्नलिखित के नाम से जाना जाता है, मतलब कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन यानी कि सी एफ सी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ग्लिसरॉल, फ्रियॉन या फिर मार्स गैस। तो ऑप्शन नंबर इसमें सही हो जाएगा फ्रियॉन, ठीक है। तो चलिए बहुत बढ़िया, अगला क्वेश्चन करते हैं हम लोग सिक्स नंबर क्वेश्चन कि H C F C S का विस्तार है। H C F C S का विस्तार क्या है? High density chlorofluorocarbon, hydrochlorofluorocarbon, hydrated chlorofluorocarbon या फिर हीटेड क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो H C F C S का विस्तार रूप क्या है? तो हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन, ऑप्शन नंबर इसमें बी ऑप्शन सही है।
निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य प्रशीतक घरेलू प्रशीतकों के रूप में प्रयुक्त किया जाता है? मतलब आपसे ये पूछ रहा है कि सामान्य घरेलू प्रशीतकों मतलब कि घरेलू जो फ्रिज हम लोग यूज़ करते हैं उसमें कौन सी गैस होती है? फ्रियॉन, नियॉन, ऑक्सीजन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन इसमें से हो जाएगा ये वाला ऑप्शन फ्रियॉन, ठीक है। फ्रियॉन यानी कि सी एफ सी गैस होती है, जो फ्रिज होते हैं उनमें सी एफ सी गैस निकलती है, ठीक है ना। और सी एफ सी का दूसरा नाम फ्रियॉन होता है, तो फ्रियॉन वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। एट नंबर क्वेश्चन, ईथेन का स्वाद जो होता है वो कैसा होता है? कड़वा, खट्टा, मीठा या फिर नमकीन? तो जो ईथेन गैस होती है वो मीठा होता है, याद रखेंगे आप लोग। गर्म हवा के गुब्बारे में कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, हीलियम या फिर प्रोपेन। तो जो गर्म हवा के गुब्बारे होते हैं उनमें जो भरी जाती है गैस वो होती है हमारी हीलियम गैस भरी जाती है, ठीक है। और टेंथ नंबर क्वेश्चन है, सिगरेट लाइटर में निम्नलिखित में से कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? जो सिगरेट लाइटर होती हैं उनमें कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? चार ऑप्शन है, आप लोग टिक करेंगे और बताइए कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। ब्यूटेन, मीथेन, प्रोपेन या फिर रेडॉन। तो ऑप्शन इसमें से हो जाएगा जो प्रोपेन होती है, प्रोपेन का हम लोग यूज़ करते हैं जो लाइटर होते हैं, सिगरेट लाइटर। उसके बाद से जब दूध खट्टा हो जाता है तो उत्पादन करता है किसका? तो जब दूध खट्टा हो जाता है यानी कि जब दूध से दही बन जाता है तो किसका उत्पादन करता है? Lactose, salicylic acid, linoleic acid या फिर लैक्टिक एसिड। तो जब दूध खट्टा हो जाता है तो लैक्टिक एसिड में बदल जाता है, लैक्टोज जो होता है वो लैक्टिक एसिड में बदल जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, फोटोग्राफी में आ, कौन सा अम्ल प्रयोग किया जाता है? ऑक्जेलिक अम्ल, फॉर्मिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल या फिर एसिटिक अम्ल। तो फोटोग्राफी में जो अम्ल हम लोग प्रयोग करते हैं वो का उसका प्रयोग करते हैं ऑक्जेलिक अम्ल का प्रयोग करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक गुर्दे की पथरी के निर्माण में सर्वाधिक सामान्य यौगिक है? यानी कि जब कोई गुर्दे की पथरी होती है तो उसमें आने वाला यौगिक कौन सा होता है? Sodium bicarbonate, calcium oxalate, magnesium oxide या फिर कि मैग्नीशियम साइट्रेट। तो ऑप्शन है इसमें से हो जाएगा कैल्शियम ऑक्सलेट का प्रयोग करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, नींबू का खट्टा स्वाद किसकी मौजूदगी के कारण होता है? ऑक्जेलिक अम्ल, एसिटिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल या फिर साइट्रिक अम्ल। तो नींबू का खट्टा स्वाद जो होता है वो आता है हमारा साइट्रिक अम्ल के कारण या फिर सिट्रिक एसिड के कारण। तो ऑप्शन नंबर डी वाला सही है, साइट्रिक अम्ल के कारण आता है। फिफ्टींथ नंबर क्वेश्चन, खट्टे फलों में क्या होता है? साइट्रिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल, ऑक्जेलिक अम्ल या फिर फॉर्मिक अम्ल। तो लगभग लगभग जितने भी खट्टे फल होते हैं हम लोगों का, तो उन खट्टे फलों में जो होता है सिट्रिक एसिड ही होता है, साइट्रिक अम्ल ही होता है, ठीक है। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन, जो अंगूर होता है, अंगूर में पाया जाने वाला मुख्य कार्बनिक अम्ल कौन सा है? तो अंगूर बताइए, जो हम लोग खाते हैं अंगूर, उसमें कौन सा कार्बनिक मुख्य कार्बनिक अम्ल कौन सा पाया जाता है? अमीलो अम्ल, ग्लाइकोलिक अम्ल, टार्टेरिक अम्ल या फिर म्यूसेनिक अम्ल। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, टार्टेरिक अम्ल का मतलब कि उसमें सबसे ज़्यादा मात्रा पाया जाता है।
सेवनटीन नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित अम्लों में से किसे बेकिंग पाउडर के निर्माण में उपयोग करते हैं? ऑक्सैलिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल, बेंजोइक अम्ल या फिर टार्टेरिक अम्ल। तो ऑप्शन जो है इसमें सही हो जाएगा सेवनटीन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा, बेंजोइक अम्ल का प्रयोग करते हैं हम लोग बेकिंग पाउडर के निर्माण में, बेंजोइक अम्ल का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन, नाखून पॉलिश परिमार्जन, हम्म, हम्म, परिमार्जन में क्या होता है? पेट्रोलियम ईथर, एसीटोन, बेंजीन या फिर एसिटिक अम्ल। तो जो नाखून पॉलिश परिमार्जन में क्या होता है? तो वो होता है एसीटोन होता है। बी ऑप्शन आप लोग सही कर लेंगे। टेंथ नंबर क्वेश्चन, प्रयोगशाला में संश्लेषित किया गया प्रथम कार्बनिक यौगिक था, यानी कि कौन सा कार्बनिक यौगिक था जो प्रयोगशाला में सबसे पहले बनाया गया था? फार्मिक अम्ल, एसिटिक अम्ल, यूरिया या फिर मीथेन। तो जो यूरिया है यानी कि C O N H N H two C O N H two सबसे पहले बनाया गया था यूरिया, ठीक है, यूरिया जो है वो सबसे पहले बनाया गया था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं हम लोग, N H two C O N H two जिसका नाम है, निम्नलिखित में से किसे में द्रव्यमान की दृष्टि से अधिकतम प्रतिशत नाइट्रोजन पाया जाता है? अमोनियम कार्बोनेट, अमोनियम सल्फेट या फिर अमोनियम साइनाइड। तो ऑप्शन बता दीजिए इसमें से कौन सा ऑप्शन जो है वो आपका सही हो जाएगा, ठीक है, कि द्रव्यमान की दृष्टि से अधिकतम प्रतिशत नाइट्रोजन किसमें पाया जाता है? तो अमोनियम सल्फेट में पाया जाता है, ठीक है। तो याद रखेंगे आप लोग, बीस क्वेश्चन थे, इंपॉर्टेंट थे। चलिए बहुत बढ़िया, आप लोगों ने क्वेश्चन किए होंगे और आप लोग अपने नंबर बताएंगे कि आप लोगों ने कितने नंबर में से बीस में से कितने क्वेश्चन आप लोगों ने सही किए हैं, कमेंट में ज़रूर बताएंगे। और साथ में ये भी आप लोग बताएंगे कि वीडियो कैसी लगी, और जिसको भी पीडीएफ चाहिए तो हमें आप लोग इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, पचहत्तर पच्चीस इक्यासी अस्सी उनतीस, इस नंबर पर हमें कॉल करके जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। चलिए तब मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।